Stock market यानी कि शेयर बाजार, आप सभी लोगों को पता है और आप कहीं ना कहीं Stock Market में निवेश कर रहे हैं या निवेश करने वाले हैं, लेकिन आपका एक क्वेश्चन रहता है कि Stock Market कब हाई जाएगा, Stock Market कब लो जाएगा। तो इसको हम आज समझेंगे एक अच्छे से फॉर्मूले के साथ, जो कि वो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। सबको पता है ये फॉर्मूला, लेकिन इस फॉर्मूले का नाम आपने पहली बार नहीं सुना, कई बार सुन चुके होंगे। आज मैं इस वीडियो में उस फॉर्मूले का यूज़ करके आपको बताऊंगा कि Stock Market में एक्चुअली अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड आता कैसे है। नमस्कार दोस्तों, मैं Aman Yadav, founder of Mind Proof and business consultant of BadaBusiness dot com. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि Stock Market में डाउन ट्रेंड और Stock Market में अप ट्रेंड कब आता है और कैसे आता है। देखिए, इसको एक फॉर्मूले से समझेंगे। हम लोग बचपन से एक फॉर्मूला सीखते आए हैं, डिमांड और सप्लाई। ये एक सिंपल सा फॉर्मूला आप यूज करके Stock Market में समझ सकते हैं कब डाउन और कब अप ट्रेंड आता है। तो देखिए, इसको एक एग्जांपल के थ्रू हम समझते हैं कि मान लो अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि गेहूं, वीट, इसके दाम जो थे बहुत ही हाई थे। किस कारण थे दाम हाई? अ, अनाज आया तो था किसानों के पास से, लेकिन उस अनाज को डंप कर लिया गया था। किसी बड़ी कंपनी ने डंप किया, कोई व्यापारी है उसने डंप करके रखा था, जिस कारण उसकी सप्लाई कम हुई और उसके रेट हाई हो गए। और ऐसे ही मान के चलो अगर उत्तर प्रदेश यानी इंडिया में पूरे मान लो कि आलू की सप्लाई अगर कम कर दी जाए या आलू की फसल किसी कारण वह नुकसान में आ जाए, तो क्या होगा कि आलू की सप्लाई कम होगी तो आलू की डिमांड बढ़ेगी ज़्यादा, तो रेट हाई हो जाएंगे। तो डिमांड एंड सप्लाई का सिंपल सा फॉर्मूला है, किसी भी चीज़ की या किसी भी प्रोडक्ट की अगर डिमांड ज़्यादा है मार्केट में और उसकी सप्लाई अगर बहुत कम है तो रेट हाई रहते हैं। अगर किसी भी प्रोडक्ट की सप्लाई ज़्यादा हो रही है और डिमांड मार्केट में नॉर्मल है या कम है तो उसके रेट कहीं ना कहीं आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। ऐसे ही होता है Stock Market में। Stock Market को इंडिया की इकोनॉमी पे भी देख सकते हैं, अगर पूरी जीडीपी पे असर पड़ता है तो Stock Market मार्केट में उतार चढ़ाव बना रहता है। अब इसको हम किसी एक पर्टिकुलर कंपनी के थ्रू समझते हैं। जैसे अभी मैंने एक एग्जांपल दिया था आपको कि गेहूं के दाम जब बढ़े थे तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आटे के भी दाम बढ़े होंगे और वही आटा पैकिंग के थ्रू एक कस्टमर के पास पहुंचता है। तो एक कंपनी है अडानी। अडानी कंपनी का नाम आप सभी ने सुना होगा। अडानी की एक स्टॉक कंपनी लिस्टेड है जिसका नाम है अडानी विल्गर। अडानी विल्गर के अंदर क्या है, जितने भी खाने पीने की चीजें हैं, जो ग्रोसरी आइटम है, जो हमारे किचन के आइटम्स हैं, ये उसमें लिस्टेड है। अब क्या हुआ, जब गेहूं के दाम बढ़े थे तो आटे के भी दाम बढ़े थे। आटे के जब दाम बढ़े थे तो अडानी के शेयर्स में भी बढ़ोतरी देखी गई। क्या हुआ कि गेहूं की जो सप्लाई थी उसको कम किया गया, गेहूं डंप किया गया, तो गेहूं खरीदने वाले लोग थे वो ज़्यादा हो गए और बेचने वाले लोग कम हो गए। अब जब गेहूं बेचने वाले लोग कम थे तो खरीदने वाले जिस रेट में उनको मिलने को तैयार था गेहूं, उस रेट में वो खरीदने को तैयार थे। तो वैसे ही अगर गेहूं की सप्लाई एकदम बढ़ जाती, जैसे कि बढ़ती चली आई, वैसे ही गेहूं हमेशा सस्ता रहता था। अभी देखा होगा आपने हाल फिलहाल में गेहूं फिर से सस्ता हो गया क्योंकि गेहूं की सप्लाई फिर से बढ़ा दी गई है। तो क्या है कि अब यहाँ पे सेलर ज़्यादा है, जो सेलर ज़्यादा है तो बायर क्या है कि बायर भी अब लिमिटेड है और कम है, या बायर को बड़ा आसानी से गेहूं मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं रेट उसके हैं अप डाउन होते दिखाई दे रहे हैं गेहूं के।
वैसे पिछले साल गेहूं के रेट इसी वजह से हाई रहे क्योंकि सप्लाई बहुत कम थी और खरीदार बहुत ज़्यादा थे, तो मनमाने रेट पर गेहूं को बेचा जा रहा था। तो इसी तरह मार्केट में up trend and down trend आता है डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर। फिर से एक आसान भाषा में समझिए कि डिमांड और सप्लाई किसी भी प्रोडक्ट की, किसी भी सर्विस की अगर मार्केट में डिमांड ज़्यादा हो रही है और उसकी सप्लाई कम है, तो क्या है कि खरीदार बहुत सारे हैं, बेचने वाले कम हैं, तो क्या है कि जो बेच रहा है उस प्रोडक्ट को वो अपने हिसाब से रेट बताएगा और ख़रीदने वालों को ख़रीदना पड़ेगा उनके बताए हुए रेट पर। और वहीं अगर किसी प्रोडक्ट की सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड बहुत कम है और जो सेलर है वो बेचेगा, जो खरीदार है वो बहुत ही लिमिटेड है। यहाँ पे खरीदार जो है वो रेट डिसाइड करेगा कि उसको किस रेट में खरीदना है, इसीलिए स्टॉक डाउन रहते हैं उस टाइम पे। तो अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड हमने बहुत ही आसानी से समझा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक आपको कौन सा चाहिए इसके लिए मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। बहुत ही आसान भाषा में हमने समझा कि अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड मार्केट में आता कब कब है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, स्टे ट्यून, माइंड प्रूफ।